स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे practice set number 11 class 7th standard का है, जो कि हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं LCM और HCF। इसका हमने ऑलरेडी जो फर्स्ट पार्ट है स्टूडेंट्स, इसको हमने अपलोड कर दिया है, जिसमें बेसिक हमने क्या सीखा कि वहाँ पर हम हमको दिया है कि प्राइम नंबर को हम कैसे पहचानते हैं, हमारा को प्राइम नंबर क्या होता है, नंबर का फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं, उसके बारे में आज हम यहाँ पर सीखेंगे। देखिए, फैक्टराइजेशन क्या होता है पहले तो हम इसको जान लेते हैं। बेसिक मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो एग्जाम्पल भी आपके बुक में दिया है, जो कि आप उसको देखेंगे तो उसका मीनिंग समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट आपको प्रैक्टिस सेट पर ले चलते हैं, जो कि हम यहाँ पर फैक्टराइजेशन करेंगे। देखिए, फैक्टराइजेशन किसी नंबर को क्या करना है, उसको पार्ट पार्ट में डिवाइड करना है, और वो पार्ट कैसा होना चाहिए, वो पार्ट अपने में खुद में प्राइम नंबर होना चाहिए, मतलब फिर से उसका हम कोई भी फैक्टर न कर पाएँ। वो प्राइम नंबर में होने का मीनिंग क्या हो गया कि वो खुद या तो उसी नंबर का फैक्टर बनेगा या तो वन का फैक्टर बनेगा। ठीक है, तो आज हम यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू ना यहाँ पर हम प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे तो आपका जो भी डाउट है यहाँ पर पूरा क्लियर हो जाएगा और आपका प्रैक्टिस सेट भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम सेट को या प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करने के लिए। यहाँ पर हमको फैक्टराइजेशन करना है बच्चों। देखिए, फैक्टराइजेशन हम दो मेथड से करते हैं। एक तो होता है हमारा हॉरिजेंटल मेथड, जैसे कि हम फैक्टर बनाते हैं एक लाइन में, और दूसरा होता है वर्टिकल। वर्टिकल का मीनिंग जैसे हम डिवीजन करते हैं, सेम डिवीजन के मोमेंट में हमको करना होता है। तो यहाँ पर हम फर्स्ट आपको जो बेसिक सबसे स्पेशल ट्रिक है, जो आपको दिमाग में भी बैठ जाए, आपको कोई प्रॉब्लम भी ना दे और फटाफट आप सीख जाएंगे, तो हम पहले यहाँ पर वर्टिकल मेथड को फॉलो करेंगे। अब देखिए, जैसे कि यहाँ पर मैं क्वेश्चन, आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन यहाँ पर लिख दिया हूँ और क्वेश्चन के ही आधार पर हम नीचे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो हम पहले क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन ढूंढते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन हमको ढूंढना है बच्चों, तो क्या करना है हमको, देखिए यहाँ पर हमको क्या दिया है, थर्टी टू। क्या दिया है, थर्टी टू के हमको क्या करना है, यहाँ पर फैक्टर बनाना है। अब देखिए थर्टी टू को हम ऐसा लिखेंगे और एक लाइन खींचेंगे, ठीक है। अब इसको हम डिवाइड करेंगे। डिवाइड कैसे करेंगे, डिवीजन का आपको रूल अच्छी तरह मालूम है, जो कि सिक्स स्टैंडर्ड में अच्छे से सिखाया गया है डिविजिबिलिटी टेस्ट में। अगर यूनिट प्लेस पर जीरो है, टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, तो टू से डिवाइड होता है। तो यहाँ पर आपको यूनिट प्लेस पर टू मिला, मतलब ये टू से डिवाइड होगा। तो टू वन या टू, वन बचा, टू सिक्स या ट्वेल्व। अब सिक्स आया, फिर से टू से डिवाइड होगा, डिवाइड कीजिए इसको, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एट या सिक्सटीन, फिर टू से डिवाइड टू फोर जा टू से, फिर टू टू जा और टू वन जा। अब देखिए वन आ गया, हमको लास्ट में क्या लाना रहता है, वन लाना रहता है। तो हमारा यहाँ पर फैक्टराइजेशन कंप्लीट हो गया। इसका हमको अगर फैक्टर लिखना है तो हम क्या लिखेंगे बच्चों, देखिए factor, factor of thirty two equal to क्या मिला हमको factor, two into two into two into two, two two जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन और टू जा थर्टी टू। ये हमारा क्या हो गया, फैक्टर हो गया, हमारा फैक्टर कंप्लीट हो गया। अब यही काम अगर आपको मालूम रहता तो यहाँ पर हॉरिजेंटल मेथड में क्या करते बच्चों, हम हॉरिजेंटल मेथड में इसको यहाँ पर क्या लिखते, टू थर्टी टू का फैक्टर हम क्या लिख सकते थे, two into sixteen, two into sixteen. आगे टू हमको प्राइम नंबर मिला, एक एक प्राइम नंबर में तोड़ते जाइए। फिर से इसको हम लिख सकते हैं टू इंटू एट, क्लियर है। आगे टू टू हमको जो मिला है उसको लिखा, एट को हम फैक्टराइज करेंगे तो टू इंटू फोर आएगा। फिर से टू इंटू टू जितने हमको प्राइम नंबर मिलते जाते हैं उसको हम साइड में कर लेते हैं। फिर यहाँ टू फोर को फैक्टराइज करेंगे तो टू इंटू टू, ये हमारा फैक्टर कंप्लीट हो गया। अब इससे ज़्यादा इसके फैक्टर नहीं बन सकते क्योंकि टू ऑलरेडी सबसे छोटे छोटे प्राइम नंबर में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया है। तो ये हमारा हो गया हॉरिजॉन्टल मेथड और यहाँ पर हो गया हमारा वर्टिकल मेथड, ठीक है। तो आप दोनों तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू में हमको दिया है बच्चों फिफ्टी सेवन। अब फिफ्टी सेवन देखिए आपको मालूम है कि फिफ्टी सेवन किसका फैक्टर है। फिफ्टी सेवन को अगर हम डिवाइड करें तो किससे डिवाइड कर सकते हैं, सात और पाँच बारह हो रहा है, मतलब थ्री से डिवाइड होगा। थ्री वन जा थ्री, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अब नाइनटीन नाइन, नाइनटीन वन जा नाइनटीन हमारे फैक्टर हो गए क्योंकि लास्ट में वन आ गए। तो हमारा फैक्टर कितना हुआ, थ्री इंटू नाइनटीन, थ्री नाइनटीन जा फिफ्टी सेवन होता है या नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन होता है। तो हमारा फैक्टर कंप्लीट हो गया। और यही बेस हमारा अगर आप हॉरिजेंटल में करते तो भी आपका थ्री इंटू नाइनटीन और फैक्टर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से इसको करना है। Question number three, question number three पर चलते हैं बच्चों, ट्वेंटी थ्री। अब देखिए ट्वेंटी थ्री हमारा आपको अच्छी तरह मालूम है कि ट्वेंटी थ्री क्या है, ऑड नंबर भी है और प्राइम नंबर भी है। कैसे? प्राइम नंबर का डिफिनीशन हमने बताया है कि प्राइम नंबर में क्या होता है, वो तो या तो खुद से डिवाइड होगा, खुद से मतलब ये क्या हो सकता है, या तो ट्वेंटी थ्री से डिवाइड होगा या तो वन से डिवाइड होगा, दूसरा इससे किसी से भी डिवाइड नहीं होगा। तो इसका फैक्टर हम मैक्सिमम क्या बना सकते हैं, वन इंटू ट्वेंटी थ्री, और यही आपका आंसर है, यही आपका आंसर है, ठीक है।
चलिए फोर्थ पर चलते हैं। फोर पर यहाँ पर हम फोर्थ को कंप्लीट करते हैं बच्चों। फोर्थ हमको क्या दिया है, वन फिफ्टी। वन फिफ्टी को हम यहाँ पर हॉरिजेंटल से करें, चलिए हॉरिजेंटल से करते हैं। तो वन फिफ्टी इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, two into seventy five, seventy five two जा वन फिफ्टी होता है। टू एक हमको देखिए प्राइम नंबर हमको सबसे छोटे से छोटे में कन्वर्ट करना है। अब इसको ऐसा हम नहीं लिख सकते हैं कि टेन इंटू फिफ्टीन हमारा हो गया फैक्टर। हमको प्राइम में जो नंबर हमको निकालना है प्राइम में होना चाहिए। अब सेवेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव होता है। अब टू इंटू थ्री दो प्राइम नंबर मिले। अब ट्वेंटी फाइव को हम क्या कर सकते हैं बच्चों, फाइव इंटू फाइव, क्योंकि और इसका कोई फैक्टर नहीं हो सकता, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव आता। तो हमको टोटल फैक्टर क्या मिल गए यहाँ पर, टोटल हमको यहाँ पर फैक्टर मिल गए two into three into five into five और आंसर कंप्लीट। चलिए अब हम चलते हैं फिफ्थ पर, two one six. Two one six को चलिए हम इसको वर्टिकल से करते हैं। आपको हर मेथड क्लियर होना चाहिए। टू वन सिक्स, देखिए टू से डिवाइड होगा, टू वन जा टू, वन में नहीं भाग जा रहा है, हम जीरो को कैरी करेंगे। टू एट जा सिक्सटीन, फिर से टू से डिवाइड कीजिए, टू फाइव जा टेन, फोर जा, फिर से टू से डिवाइड होगा, टू टू जा और वन, टू सेवन जा। अब ट्वेंटी सेवन आ गया, ट्वेंटी सेवन थ्री के टेबल में आता है, मतलब थ्री से डिवाइड होगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर से थ्री से थ्री थ्री जा और फिर थ्री थ्री वन जा थ्री हो गया। हमारे फैक्टर क्या बने बच्चों, जो फैक्टर बना हम लिख देंगे two into two into two into three into three into three. Total हमको मल्टीप्लाई करें तो टू वन सिक्स आना चाहिए। देखिए टू टू जा फोर, टू जा एट, थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री जा ट्वेंटी फोर थ्री जा होता है सेवेंटी टू और सेवेंटी टू थ्री जा टू वन सिक्स, और यही हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह से आपको यहाँ पर फैक्टराइज करना है। आगे हम चलिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन और हैं, कंप्लीट करते हैं। क्वेश्चन आपके बुक में लिखा है, देखिए यहाँ पर टू जीरो एट लेते हैं, सेवन सिक्स फाइव लेते हैं। मैं क्वेश्चन पहले आपको लिख देता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर six two zero eight है, टू जीरो एट, और यहाँ पर हमारा हो जाएगा सेवन है, सेवन सिक्स फाइव, सेवन सिक्स फाइव और आगे हमको दिया है three forty two, three forty two, three seventy seven और आगे दिया है फाइव फिफ्टी नाइन। ठीक है, तो ये सेवन है, ये आपका एट हो गया और यहाँ पर आपका नाइन हो गया और ये आपका टेन हो गया। क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिख दिया है बच्चों। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। टू जीरो एट को हम फैक्टराइज करेंगे। टू जीरो एट को तो हमने फैक्टराइज किया, यहाँ पर टू वन सिक्स को किया है, सॉरी टू जीरो एट को अब यहाँ पर हम करेंगे। तो टू जीरो एट देखिए हमने यहाँ पर लिखा। अब इसको हम फैक्टराइज करेंगे तो टू वन जा टू, जीरो और फोर, टू फाइव जा और यहाँ टू, फिर से टू, टू जा और सिक्स जा, फिर से टू, टू, टू जा, टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्सटीन। अब हमको थर्टीन यहाँ पर मिला और यहाँ पर वन मिला। हो गया हमारा फैक्टराइजेशन। अब देखिए यही काम आपका हॉरिजेंटल में भी हो जाता। Two into two into two into two into thirteen और आपका आंसर क्या मिलता, टू जीरो एट का फैक्टर हो गया। देखिए आप इससे करेंगे तो आपको आसान रहेगा। आप पहले आप वर्टिकल से ट्राई कीजिए, वर्टिकल को अच्छे से सीख जाइए, फिर आप उसको हॉरिजेंटल में कन्वर्ट कर लीजिए। क्लियर है? चलिए अब हम चलते हैं सेवन सेवन सिक्स फाइव, इसका हम फैक्टर बनाएंगे सेवन सिक्स फाइव। अब ये देखिए यहाँ फाइव प्लस सिक्स को ऐड कर रहे हैं तो पंद्रह अठारह, मतलब थ्री से डिवाइड होगा। थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, अभी भी थ्री से डिवाइड है। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब किससे डिवाइड होगा, फाइव से, क्योंकि आठ पाँच तेरह, यहाँ पर फाइव आया लेकिन फाइव से डिवाइड होगा। फाइव वन जा फाइव और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, यहाँ पर हमको क्या मिला सेवनटीन, सेवनटीन वन जा सेवनटीन। काम हो गया आपका, काम हो गया। कितने फैक्टर बने, three into three into five into seventeen. देखिए आपको क्या मिलेगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन सिक्स फाइव। देखिए बहुत सिंपल है बच्चों, आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छे से कर सकते हैं। प्रैक्टिस आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा, आप प्रैक्टिस को करते रहिए, आपका काम आसान हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं हम एट पर। एट में हमको दिया है थ्री फोर्टी टू। अब इसको हम फैक्टराइज करें, देखिए टू है तो टू से डिवाइड होगा, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन हो जाएगा और वन जा। अब हमको क्या मिला, वन सेवन वन मिला। वन सेवन वन किसके टेबल में आएगा बच्चों, वन सेवन वन को अगर देखें तो नौ आ रहा है, one plus seven eight plus nine, अभी थ्री से डिवाइड होगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और टू बचा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब सत्तावन आया, अभी यहाँ पर फिर से थ्री से डिवाइड है, थ्री वन जा थ्री, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, क्या मिला nineteen. Nineteen prime number already है, किसी से डिवाइड नहीं होगा, लेकिन नाइनटीन से तो होगा। नाइनटीन वन जा नाइनटीन। फैक्टर क्या मिले, factors of three forty two equal to two into three into three into nineteen, हमारा ये फैक्टर हो गया। क्लियर है। अब चलिए हम चलते हैं नाइन क्वेश्चन नंबर पर। क्वेश्चन नंबर नाइन, थ्री सेवेंटी सेवन। अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें थ्री सेवेंटी सेवन तो सात प्लस सात चौदह हुआ, चौदह में तीन जोड़े सत्रह आ रहा है, ठीक है। सत्रह किसी के टेबल में नहीं आता है, ठीक है। अब देखिए सत्रह ऑलरेडी प्राइम नंबर है, किसी से डिवाइड नहीं हो रहा है। अब हम देखते हैं थ्री सेवेंटी सेवन को किससे डिवाइड कर सकते हैं। तो थ्री सेवेंटी सेवन अगर आप देखोगे बच्चों तो न तो टू से डिवाइड हो रहा है, न ही थ्री से, और टू और थ्री से नहीं होगा तो सिक्स से भी नहीं होगा, और यहाँ पर फाइव नहीं है तो फाइव से भी नहीं होगा डिविजिबिलिटी टेस्ट में। सेवन से भी नहीं हो रहा है, सेवन, फाइव जा थर्टी फाइव तो टू बचा ट्वेंटी सेवन, सेवन के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आ रहा है, एट से नहीं होगा, नाइन से भी नहीं होगा, जो टू थ्री और सिक्स से नहीं हो रहा है तो नाइन से भी नहीं होगा, टेन से तो होगा ही नहीं, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री तो फोर बचा और यहाँ नहीं हो रहा है। ट्वेल्व से देखते हैं तो ट्वेल्व जब हमारा फोर से डिविजिबल नहीं है, सिक्स से नहीं है तो ट्वेल्व से भी नहीं है। थर्टीन से देखते हैं, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ कितना बचा बच्चों, यहाँ पर बच रहा है हमारा ट्वेंटी सिक्स, इलेवन बच रहा है और यहाँ वन कितना आया वन वन सेवन, थर्टीन एट जा, थर्टीन एट जा कितना होता है, थर्टीन एट जा वन जीरो फोर होता है, थर्टीन नाइन जा वन वन सेवन होता है, तो थर्टीन नाइन जा वन वन सेवन में कट गया। अब हमको क्या मिला यहाँ पर, यहाँ पर मिला ट्वेंटी नाइन, अल्लाह ट्वेंटी नाइन तो हमारा प्राइम नंबर है, तो ट्वेंटी नाइन किसी से नहीं कटेगा लेकिन खुद से कटेगा, तो ट्वेंटी नाइन वन जा ट्वेंटी नाइन। हमको क्या मिला बच्चों इसका फैक्टर थर्टीन इंटू ट्वेंटी नाइन, ये मिनिमम है। और ये भी देखिए प्राइम नंबर, ये भी नंबर, फैक्टर जो भी बनेगा प्राइम नंबर में बनेगा, इक्वल टू थ्री सेवेंटी सेवन आ गया। क्लियर है। लास्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमको दिया है फाइव फिफ्टी नाइन, फाइव फिफ्टी नाइन का हम फैक्टर बनाएंगे। देखिए फाइव फिफ्टी नाइन को हम फिर से देखें तो ये थर्टीन से डिवाइड होगा, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं कि ये थर्टीन से डिविजिबल है, तो थर्टीन कितना होगा, फोर जा तेरह को अगर फोर से मतलब फिफ्टी टू होगा, ठीक है, फिफ्टी टू और यहाँ बचेगा कितना, यहाँ पर थ्री बचेगा तो थर्टी नाइन हो गया। और थर्टीन थ्री जा, थर्टीन थ्री जा क्या होता है, थर्टी नाइन। अब हमको क्या मिला, यहाँ फोर्टी थ्री मिल गया। और फोर्टी थ्री किसके टेबल में आएगा, forty one, forty three, forty four. Forty three तो ऑलरेडी हमारा प्राइम नंबर है बच्चों, तो फोर्टी थ्री भी किसी के टेबल में नहीं आएगा। मतलब क्या होगा, फोर्टी थ्री से ही हमको भाग करना होगा, तो फोर्टी थ्री वन जा फोर्टी थ्री। हमको क्या मिला यहाँ पर factor, thirteen into forty three equal to five fifty nine. थोड़ा सा हार्ड है क्योंकि आपको फोर्टी थ्री का टेबल नहीं आता रहेगा, लेकिन थर्टीन ट्वेंटी तक तो हम चेक कर सकते हैं नॉर्मली। ट्वेंटी तक आप प्रैक्टिस कीजिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, हमारी गारंटी है। जैसे मैं आपको बताता हूँ साथ साथ आप प्रैक्टिस करते रहिए, आपका मैथ एकदम इजी, एकदम हलवा हो जाएगा। आपको मैथ नाम से ज़रा भी डर नहीं लगेगी, आप बस सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।